हेलो फ्रेंट्स मैं मनोज और स्वागत है आपका टेक्नलोजी स्टफ यूट्यूब चेनल में इस वीडियो में हम कंपेरिजन करने वाले हैं सैमसंग एकजिनोज 2100 प्रोसेसर का मीडियाटेक डाइमेंड सिटी 1100 प्रोसेसर के साथ दोनोजी चिपसेट 5G सपोर्ट के साथ आते हैं और दोनोजी प्रोसेसर आपको फलेक्षिप स्मार्ट स्पोन में देखने को मिलेंगे सैमसंग एकजिनोज 2100 प्रोसेसर सैमसंग के एस 21 सिरीज में देखने को मिलता है जबगी मीडिया टेक डाइमेंड सिटी के साथ अभी तक कोई भी स्मार्ट स्पोन लॉंच नहीं हुआ है तो आप देरना करते हैं शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले बात करते हैं लॉंच डेट की तो दोनोजी प्रोसेसर जनवरी 2021 में लॉंच हुए है CPU फेबरिकेशन प्रोसेस की बात करें तो Samsung Exynos 2100 प्रोसेसर 5NM फेबरिकेशन प्रोसेस पर बेस्ट है जबगी MediaTek Dimensity 1100 6NM फेबरिकेशन प्रोसेस पर बेस्ट है तो जिस चिपसेट की फेबरिकेशन प्रोसेस कम होगी वो उतना ही पावर इबरिकेशन प्रोसेस में Samsung Exynos 2100 प्रोसेस प्रोसेस पर बेस्ट है MediaTek Dimensity 1100 चिपसेट है CPU आर्किटेक्चर और कोर की बात करें तो दोनुई ही चिपसेट 460 बिट आर्किटेक्चर के साथ आते हैं और दोनुई ही चिपसेट जिसमें अल्ट्रा कोर दी गई है हाई परपोर्मेंस के लिए जो आती है लेटेस्ट ARM Cortex X1 के साथ जो कलोगडे 2.9 GHz पर और तीन परपोर्मेंस कोर दिये गए ARM Cortex A78 के साथ जो कलोगडे 2.8 GHz पर साथ चार पावर इपिसेंस कोर दिये गए ARM Cortex A55 के साथ जो कलोगडे 2.2 GHz पर जबगी डाइमेंसिटी 1100 में 4 प्लेस 4 कोर के साथ Dual Cluster Architecture दिया गया है जिसमें चार परपोर्मेंस कोर आते है ARM Cortex A78 के साथ जो कलोगडे 2.6 GHz पर साथ चार पावर इपिसेंस कोर आते है ARM Cortex A55 के साथ जो कलोगडे 2.0 GHz पर तो यहां CPU परपोर्मेंस में Exynos 2.100 चिपसे सुपीर है Dimensity 1100 से क्योंकि यह latest ARM Cortex X1 High Performance के साथ आता है और साथ ही में जो Cortex A77 परपोर्मेंस कोर दिया गया है उसकी कलोग स्पीड भी 8% बेतर है Dimensity 1100 से तो यहां कलियरली CPU परपोर्मेंस में Exynos 2.100 बेतर है GPU या Graphic Process Unit की बात करें तो Exynos 2.100 चिपसेट आता है latest ARM Mali-G78 GPU के साथ जो 14 कोर के साथ आता है जबगी Dimensity 1100 चिपसेट आता है last generation ARM Mali-G77 GPU के साथ जो आता है 9 कोर के साथ GPU कलोग स्पीड की बात करें 2100 में जो GPU दिया गया है वो latest GPU है जबगी Dimensity 1100 में भही GPU दिया गया है जो Dimensity 1000 पलस में दिया गया था साथ इस GPU स्कोर की बात करें तो Exynos 2.100 के GPU को N22 पर 2,25,000 पॉइंट मिले हैं जबगी Dimensity 1100 को 2,10,000 पॉइंट मिले हैं तो GPU Performance में Colorly Samsung Exynos 2.100 winner है रेम और Storage सपोर्ट की भात करें तो दोनुई चिपसेट 16GB तक की Quad Channel रेम को सपोर्ट करते हैं Exynos 2.100 2750 MHz तक की Frequency की LPDDR5 रेम सपोर्ट करता है जबगी Dimensity 1100 LPDDR5 रेम को सपोर्ट नहीं करता साथ ही दोनुई चिपसेट 233 MHz Frequency की LPDDR4X रेम को सपोर्ट करते हैं तो यहां रेम सपोर्ट में Exynos 2.100 बेटर है क्योंकि यह LPDDR5 रेम को सपोर्ट करता है जो की Dimensity 1100 LPDDR5 रेम को सपोर्ट नहीं करता है Storage सपोर्ट की बात करें तो दोनुई प्रोसेसर ओन डिवाइस Full HD Plus डिस्पले का सपोर्ट मिलता है और 144Hz का रिप्रेस रेट भी मिलता है साथ ही Quad HD Plus डिस्पले का सपोर्ट भी मिलता है जो 90Hz तक रिप्रेस रेट को सपोर्ट गरता है Exynos 2.100 में ओन डिवाइस 4K 120Hz तक की डिस्पले का सपोर्ट मिलता है और साथ ही Quad HD Plus डिस्पले का सपोर्ट मिलता है जो 144Hz रिप्रेस रेट के सपोर्ट के साथ मिलता है तो यहां डिस्पले सपोर्ट में Exynos 2100 बेटर प्रोसेसर है क्योंकि यह 4K तक के डिस्पले के सपोर्ट के साथ आता है केमरे सपोर्ट के अगर बात करें तो Dimensity 1100 के साथ सिंगल केमरा मिलता है मेकसिमम 108 मेकापिक्सल तक का और अगर डियूल केमरे सपोर्ट की बात करें तो 32 पले 16 मेकापिक्सल तक डियूल केमरा सेटप मिल सकता है एक जिनोस 2100 की अगर बात करें तो 200 MP तक सिंगल केमरा मिल सकता है और 32 पलस 32 MP का यहां पर डूल केमरा सेटप भी मिलता है अगर केमरे सपोर्ट में ओवराल देखा जाए तो यहां पर एक जिनोस 2100 बेटर चिप सेट है वीडियो केप्टर रिजूलिशन की अगर बात की रिकोर्ड कर सकता है 120 FPS तक ताइमेंज सिटी 1100 की अगर बात करें तो इसके साथ मेक्सिमम 4K तक डिस्पले रिकोर्डिंग का ओप्शन मिलता है जो 260 पिक्सल वाले 4K Ultra HD वीडियो रिकोर्ड कर सकता है 60 FPS और 1080 पिक्सल वाले Full HD वीडियो रिकोर्ड कर सकता है 120 FPS पर वीडियो को टेम के साथ आता है जो mmWaveBand को भी सपोर्ट करता है और सब 6GHz बेंट को भी सपोर्ट करता है mmWaveBand की बात करें तो 7.3 Gbps की डाउनलोड स्पीड मिलती है और 3.67 Gbps की अपलोड स्पीड मिलती है सब 6GHz बेंट की बात करें तो 5.1 Gbps की डाउनलोड स्पीड मिलती है औ और 1.92 Gbps की upload speed मिलती है और 4G network की बात करें तो 3Gbps की download speed मिलती है और 422 Mbps की upload speed मिलती है Dimensity 1100 की बात करें तो यहां पर integrated 5G mode मिलता है जो शिरफ सब 6 GHz band को support करता है जो maximum download speed देता है 4.7 Gbps की और maximum upload speed देता है 2.3 Gbps की तो मेरे इंसाब से connectivity और speed के मामले में Exynos 2100 better processor है benchmark score की अगर बात करें तो Antutu benchmark में Exynos 2100 को मिले हैं 6,80,000 और Dimensity 1100 को मिले हैं 5,80,000 तो Antutu benchmark में Exynos 18% जादा point मिले हैं Dimensity 1100 से Antutu के इंसाब से Exynos 2100 better processor है Dimensity 1100 से Geekbench score की बात करें तो Exynos 2100 को single core में मिले हैं 1089 points और multicore में मिले हैं 3963 points जबगी Dimensity 1100 का Geekbench score अभी तक available नहीं है क्योंकि Exynos 2100 chipset के साथ Samsung S21 series launch हो चुकी है जबगी Dimensity 1100 के साथ अभी तक कोई smart phone launch नहीं हुआ है तो ये तो था comparison Samsung Exynos 2100 chipset का MediaTek Dimensity 1100 chipset के साथ GPU से बात करें तो Exynos 2100 में जो CPU दिया गया है वो कलियरती बेतर है क्योंकि वहाँ पर X1 core का यूज़ किया गया है और higher clock speed भी मिलती है GPU में भी Exynos 2100 बेतर है क्योंकि इसमें ARM के latest GPU का यूज़ किया गया है केमरा और वीडियो केप्चर में भी Exynos बेतर है क्योंकि ये 200 Megapixel तक के केमरे को सपोर्ट करता है और साथ ही 8K तक के वीडियो को record कर सकता है connectivity में भी Exynos बेतर है क्योंकि इसकी download और upload speed दोनों ही बेतर है अगर overall performance की बात करें तो Exynos 2100 undoubtedly बेतर चिपसेट है Dimensity 1100 से जिसे Antutu score भी confirm करता है तो मेरे हिसाब से Exynos 2100 इस battle में ultimate winner है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे like कर देना, share कर देना और साथ ये अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना बेल वाला आइकन को प्रेस कीजिए और all वाले option को select कीजिए ताकि मेरे latest वीडियो के notification तुरत आप तक पहुंच आए जैसे ही हम वीडियो upload करते हैं इस वीडियो में इतना ही देखने के लिए धन्यवाद